एक खना जंगल था, वहाँ पर कई जानवर रहते थे, वहाँ पर एक सेर भी रहता था, जो रोज जानवरों का सिकार कर उन्हें खा लेता था, सभी जानवर इसी भैस से बहुत ज़्यादा परिसान रहते थे, कि कब सेर उन्हें मार कर खा लेगा, कभी वो किसी जानवर को पक etmeaton सभी ने मिलकर के एक योजना बनाई सब जानव बतनी लगं कि हम लोगों को सेर्थ से बात करनी चाहिए कि वो हम लोगों को एक साथ सारे जनवरों को ना ख़ा करके दो यह सब बात करने के रिए वो सब सेर के पास पहुचे और सब पहुचने के बाद उन्होंने सेर से निवेदन किया कि आप हम लोगों को एक साथ मत खाये हम असे एक जानवर रोज आप के पास पहुच जाएगा और ये करम जारी रहा इसी तरीके से चलता रहा और सेर एक जानवरों को खाता था एक बारी आई खरकोस की खरकोस बहुत वसियार था उसने एक योजना बनाई उसने सेर से कहा कि महराज इस जंगल में एक दूसरा सेर आ गया है जो मुझे खाना चाहता था लेकिन मैं बचते बचते आपके पास आया हूं तो फिर सेर गुस्से से अब भूला हो गया और बूला चलो